हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका BrainCord IAS में। तो हाल ही के दिनों में हम देख रहे हैं कि चेन्नई में या फिर पूरे देश में जगह-जगह फ्लड्स आ रहे हैं, बाढ़ आ रहा है। तो जैसा कि ये देखिए एक आर्टिकल यहाँ पे है, चेन्नई सेवरल एरियाज फ्लडेड, ठीक है। तो इस तरह से पूरे देश में कहीं ना कहीं urban floods आ रहे हैं और इनके आने का मेन कारण क्या है, क्यों है, यह UPSC और State PSC के GS 3 के Disaster management वाले पार्ट में पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको यहाँ से क्लियर हो गया कि इस टॉपिक को हम क्यों पढ़ेंगे और किस वजह से पढ़ेंगे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले हम पता करेंगे कि यह टॉपिक न्यूज़ में क्यों था। In many Indian cities, this time Chennai, the urban floods have become a frequent phenomena in recent year. तो वो यही बताना चाह रहा है कि हाल ही के सालों में urban floods बहुत आ रहे हैं। इसका मेन कारण क्या है वह जानने की कोशिश करेंगे हम अपने इस लेक्चर वीडियो में। अब यहाँ पे बात करेंगे कि urban flood होता क्या है। देखिए, urban flood बेसिकली यह एक मैन मेड डिजास्टर है, ठीक है। जो भी शहरें बसाई जा रही हैं वह एक इनएडिक्वेट तरीके से बसाई जा रही हैं, उनका ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं है, उनके टेराइन अल्ट्रेशन हो रहे हैं, वहाँ पे जो सीपेज प्रॉब्लम है, जो सीवेज वगैरह अच्छे से नहीं बने होते हैं, उसके वजह से हो जाता है, पूरा पानी भर जाता है, तो पूरे शहर एक तरह से अस्त व्यस्त हो जाता है भारी बारिश होने से। जो पॉलिसीज़ बनाई गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा वो भी अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं हो पाती हैं। ये देखिए, इंक्रोचिंग नेचुरल स्पेसेस, मतलब कि जो भी हमारी प्राकृतिक स्पेस दी गई हैं शहरों के आसपास, उसको भी इंक्रोच करके आप बिल्डिंग्स बना ले रहे हो, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बना ले रहे हो और क्या-क्या बना ले रहे हो। तो भाई पानी जाएगा तो जाएगा, जाएगा कहाँ, वो आप पे ही लौट के आएगा। तो हम इसी नाते बात करेंगे कि जो urban flood है उसके मेन कारण क्या-क्या हैं, कैसे-कैसे हैं, उसको साथ में रख के।
जैसे कि स्लाइड में आप देखिए, हम जानने की कोशिश करेंगे कि urban flood के आने के मेन कारण क्या-क्या हैं। The causes of urban flooding. देखिए, फ्लड के दो फैक्टर्स होते हैं कि जो अर्बन एरिया में फ्लड आता है वह एक डायरेक्ट फैक्टर से आता है और एक इनडायरेक्ट फैक्टर से आता है, ठीक है। अब डायरेक्ट फैक्टर में नेचुरल कॉज हो गए, जैसे कि क्लाइमेट चेंज, वेदर पैटर्न में चेंज हो रहा है, हैवी रेनफॉल हो रही है। तो अगर ये सारे चेंजेज हो रहे हैं और इसके वजह से urban flood आ रहा है, तो कहीं ना कहीं इसमें ह्यूमन सिविलाइजेशन की मुख्य भूमिका नहीं है, लेकिन जो मेन कारण है अर्बनाइजेशन का, भाई अर्बनाइजेशन जो हो रहा है वह इंसान ही तो कर रहा है। अब इससे क्या हो रहा है कि जितने भी प्लेन एरिया हैं, फ्लड प्लेन जैसे एरिया हो गया, वह इनक्रोच कर ले रहा है इंसान, तो ड्रेन अच्छे से नहीं हो पाता पानी, तो जो नेचुरल ड्रेनेज सिस्टम है वह हैम्पर हो रहा है। हम लगातार डेवलपमेंट करते जा रहे हैं बिना किसी प्रॉपर प्लानिंग के, तो जैसे रोड्स बना लिया, कहीं पे भी घर बना लिया, उसके वजह से जो नेचुरल ड्रेनेज है वह बहुत ज़्यादा हैम्पर हो रहा है। अब हम इनडायरेक्ट फैक्टर की बात करेंगे कि अगर हमारा ड्रेनेज सिस्टम इनएडिक्वेट है, ठीक है, ड्रेनेज सिस्टम बना तो है बट एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ नहीं बना है, तो पानी लगेगा पूरे शहर में। जो रोड पार्किंग होती है, आप देखते होंगे जो भी मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं लाइक Delhi, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ये सारे जगह पे जो पार्किंग सिस्टम है वहाँ पे बहुत कियोस मचा रहता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो पार्किंग सिस्टम है वह एक प्रॉपर प्लानिंग के साथ डेवलप नहीं की गई है। वेस्ट मैनेजमेंट अच्छे से नहीं हो रहा है, ठीक है, तो इसके वजह से भी हो रहा है। जो लोगों का एटीट्यूड है वह भी अच्छा नहीं है काफ़ी हद तक, लेकिन जब से स्वच्छ भारत अभियान आया हुआ है तब से कहीं ना कहीं लोगों के एटीट्यूड में सुधार आया है, तभी जाके कहीं ना कहीं माहौल स्वच्छ हो रहा है, देश स्वच्छ हो रहा है, गांव स्वच्छ हो रहा है, शहर स्वच्छ हो रहा है। तो जो पानी की जो लीकेजेज हैं वो भी रुकी हुई हैं, पानी एक जगह पे लग नहीं रहा है, समझ रहे हैं। तो ये सारे जो मेन कॉज ऑफ कंसर्न है अर्बन फ्लडिंग के, मैं आपको इस स्लाइड के माध्यम से बता रहा हूँ। तो इस, ये स्लाइड आपको समझ में आ गई होगी, मैं आशा करता हूँ।
आगे की जानकारी लेने से पहले चलिए हम ये देखते हैं कि India में कौन-कौन से फ्लड प्रोन रीजन्स हैं, यानी पूरे India के नक्शे में, पूरे मैप में कौन-कौन सा ऐसा एरिया है जो फ्लड प्रोन है, यानी जहाँ पे urban flood आ सकता है या फिर आता ही है। आप इस मैप में देखिए कि जितने भी गैंगेटिक प्लेन के रीजन है, जितने भी गैंगेटिक प्लेन के रीजन है, वहाँ पे फ्लड आता ही आता है। ठीक है, पहला तो ये हो गया। जो ब्रह्मपुत्रा वाला रीजन है नॉर्थ ईस्ट में, यहाँ पे भी ब्रह्मपुत्रा की वजह से बहुत ज़्यादा फ्लड्स आते हैं। ये देखिए, ये थोड़ा बहुत पार्ट ये इन सब एरियो में लगा हुआ है ईस्ट India में, और समहाउ जो लिंक्ड है साउथ India की तरफ। ठीक है, ये जो गुजरात का कुछ एरिया है यहाँ पे फ्लड आता है। ये देखिए, यहाँ पे हम चेन्नई की बात कर रहे थे, यहाँ पे तो चेन्नई में इस समय urban flood आया है, तो इसी की वजह से ये टॉपिक उठा हुआ है न्यूज़ में। ठीक है, तो ये सारे मुख्य रूप से रीजन है जहाँ पे फ्लड्स आते हैं। अब देखिए, यहाँ पे बात किया जा रहा है कि हर साल, हर साल लगभग लगभग 75 लाख हेक्टेयर India के लैंड अफेक्ट होते हैं फ्लड से। 75 लाख हेक्टेयर लैंड जो होते हैं वह अफेक्ट होते हैं किससे? फ्लड से। और इसके वजह से लगभग लगभग 1805 करोड़ का लॉस होता है हमारे देश को। ठीक है, इससे क्या होता है, क्रॉप डैमेज हो गए, जो घर हो गए वो डैमेज हो गए, डिजास्टर कोई आ गया, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट होता है या पब्लिक यूटिलिटीज होती हैं वो भी डिस्टर्ब होती है, तो इनसे रेवेन्यू लॉस होता है। जब रेवेन्यू लॉस होगा तो ऑटोमेटिकली जो हमारा प्रॉफिट होगा वह कम हो जाएगा। तो मोटी मोटा 1805 करोड़ रुपए का हर साल लॉस होता है। एंड ऑन एन एवरेज 1600 जानें हमारी जाती हैं हर साल हमारे देश में। किसके वजह से? फ्लड की वजह से। तो ये सब जो फ्लड प्रोन रीजन्स India के हैं, आप इसको ध्यान में रखिए। इससे आपको मैपिंग जब करेंगे बहुत ही आसानी होगी बताने में। आइए चलिए हम लोग आगे चलते हैं। अब अब क्या-क्या मेजर्स हो सकते हैं जिससे हम urban flood को कंट्रोल कर सकते हैं। भाई क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, क्या-क्या कमियां हैं, हमने उसके बारे में बात कर लिया। लेकिन अब पता होना चाहिए ना कि जो urban floods हैं उसको हम कंट्रोल कैसे करें। देखिए, तो सबसे पहले जो भी पॉलिसीज एंड रेगुलेशन बनाई जाती हैं उसका स्ट्रिक्ट इन्फोर्समेंट करवाया जाए। जैसे कि जोन वाइज जो रेगुलेशन डेवलप किए जा रहे हैं, बिल्डिंग की बाईलॉज जो बनाई जा रही हैं कि बिल्डिंग को फ्लड प्लेन के किनारे नहीं बनाना है, या फ्लड प्लेन्स को कैसे बचाना है, आसपास के एरिए को लिटर फ्री कैसे बनाएँ जिससे ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर चले। जहाँ पे नो कंस्ट्रक्शन जोन हो वहाँ पे आप कंस्ट्रक्शन ना करें, जो कि कर लिया जाता है। और आसपास के जो भी लैंड एरिया हैं वहाँ का इम्पैक्ट असेसमेंट हो कि किस तरीके से यहाँ पे टाउनशिप डेवलप की जाए जिससे इंक्रोचमेंट ना हो या फिर डेवलपमेंट की वजह से आ, कहीं पे भी फ्लडिंग ना हो, तो एक प्रॉपर मैनेजमेंट के साथ हो, ठीक है। और जहाँ पे भी कोई मान लीजिए हाई एल्टीट्यूड में कोई एरिया है, वहाँ पे स्लोप एनालिसिस कर लो कि अगर हम डेवलपमेंट कर रहे हैं तो वहाँ पे रन ऑफ कैसे होगा पानी का, किस तरीके से पानी वहाँ पे रुकेगा नहीं, किस तरह से नेचुरल वेजिटेशन को कोई भी इम्पैक्ट नहीं आएगा, नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं आएगा। और समय समय पे जो भी म्यूनसिपालिटीज होती हैं, एमसीडीज होती हैं शहरों की, वहाँ पे एक पीरियोडिक क्लीनिंग करवाती रहें अर्बन ड्रेन्स की, सीवर लाइन की, क्योंकि देखिए ये लोग पैसा खा जाते हैं, जल्दी करवाते नहीं हैं, तो उससे एक आम जनमानस को और पूरे पूरे सिटी को दिक्कत होने लगती है, ठीक है। तो जब तक अर्बन लोकल बॉडीज़ और आसपास की जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज होंगी आपस में मिल के स्क्रीनिंग नहीं करेंगी तो तब तक रिड्यूस नहीं हो पाएगा फ्लडिंग का चांस, वो और बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो मैं कहता हूँ कि कोई भी कारण हो, चाहे वो मैन मेड हो चाहे वो नेचुरल हो, अगर अर्बन एरिया में फ्लडिंग हो रही है तो वो अर्बन लोकल बॉडीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको कम से कम ड्रेनेज सिस्टम को और सीवर पाइपलाइन को एक अच्छे से क्लीनिंग मैकेनिज्म के तहत उसको अच्छा रखना है, ताकि जो मेन शहर हैं वहाँ पे किसी तरह की कोई भी अव्यवस्था ना फैले। तो ये था दोस्तों कि हम अर्बन फ्लडिंग का मिटिगेशन कैसे करेंगे, ये बताया जा बताया जा रहा था इस इस स्लाइड में। तो हम आगे की स्लाइड में ये जानेंगे। अब देखिए इस स्लाइड में हम ये जानेंगे कि किस तरीके से अर्बन एरियाज में हम प्रॉपर प्लानिंग करें ताकि अर्बन फ्लडिंग ना हो। अब देखिए कोई भी जो मेन अर्बन एरिया होता है, हम देखते हैं किसी न किसी रिवर सिस्टम के किनारे बसा हुआ है, ठीक है, कोई ना कोई भी वाटर बॉडी वहाँ पे होती ही होती है मैक्सिमम केसेस में।
तो हमको ऐसा करना चाहिए कि जो वाटर बॉडी से लगे हुए एरिया हैं, जस्ट लगे हुए, वहाँ पे हमको एक फार्मिंग और प्लेइंग फील्ड डेवलप कर देना चाहिए। साइंटिफिक तरीका यही होगा। तो इससे क्या होगा कि मान लीजिए फ्लड आ रहा है, वाटर लेवल बढ़ रहा है, तो हम एट वंस क्या करेंगे कि ये फार्मिंग और प्लेइंग फील्ड छोड़ के अपने रेसिडेंशियल एरिया में पहुंच जाएंगे। तो उससे क्या होगा कि अगर फ्लड आता भी है तो फार्मिंग और प्लेइंग फील्डिंग एरिया पे ही आके रुक जाएगा, उसके आगे नहीं बढ़ेगा। तो इसके बीचों बीच हम लोग रेसिडेंशियल एरिया बनाएंगे, ठीक है। अब हम मान लेते हैं कि कोई ऐसी विपरीत परिस्थिति आ गई कि वाटर का लेवल और बढ़ गया, वह यहाँ से रेसिडेंशियल एरिया में पहुँच गया, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा लेवल तक तो पहुँचेगा नहीं, वह कम ही रहेगा। तो हमको करना क्या चाहिए कि जितने भी क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हैं, जैसे कि इस हॉस्पिटल्स हो गए, स्कूल्स हो गए, टेम्पल्स हो गए, और भी जो भी पब्लिक यूटिलिटी की चीज़ें हों, ठीक है, उसको हमको थर्ड फेज़ में बनाना चाहिए किसी भी urban flood प्रोन एरिया में। तो सबसे पहले हमको फार्मिंग फील्ड बनाओ, फिर रेसिडेंशियल एरिया बनाओ, फिर क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करो। इससे क्या होगा कि प्रॉपर जोनिंग होगी। जब प्रॉपर जोनिंग रहेगी तो जो urban flood होगा इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा और चेन्नई जैसी हालत तो बिल्कुल नहीं होगी और लोग सुरक्षित रहेंगे, ठीक है। तो एक, एक तरह का डायग्राम है जिससे आपकी जो अंडरस्टैंडिंग होगी वो और अच्छी होगी कि किस तरीके से हम लोग urban flood एरिया को कंट्रोल कर सकते हैं और अच्छे से प्लानिंग कर सकते हैं। अब हम आगे की स्लाइड में कुछ और बातें करेंगे, तो आइए देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए, मैं आपको एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल देने वाला हूँ कि किसी भी अर्बन एरिया को डेवलप किस तरह से करते हैं, ठीक है। एक प्रॉपर डायग्राम के तहत कि कोई भी एक बड़ा अर्बन एरिया है, हम उसको डेवलप करना चाह रहे हैं तो किस तरीके से डेवलप करेंगे। तो जो साइंटिफिक तरीका है कि स्पॉन्ज सिटी बनाओ। Sponge city in the case कि जैसे एक तरह का सोख्ता होता है, आपने सुना होगा, इसमें पानी सोख लिया, सोख लेता है ये, ये जो सोख्ता होता है, इसी कंसेप्ट पे स्पॉन्ज सिटी डेवलप की जा रही है। देखिए यहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम है पूरा, ठीक है। तो जो मेन वाटर बॉडी है आपको पता है, जैसे कि पहले साइड स्लाइड में मैंने इसके पहले वाले आपको एक्सप्लेन किया है, तो उसी का एक एक्सटेंशन है। ये बताना चाह रहा है कि जो मेन सिटी है वो बीचों बीच बनाओ, ठीक है, और ड्रेनेज सिस्टम भी क्लियर रखो। और देखिए यहाँ पे देखेंगे जो इसकी टेराइन है वह एक स्लोप पे बनी हुई है, ठीक है। तो अगर कोई एरिया ऐसा है कि जहाँ पे स्लोप पे बना हुआ है अर्बन, अर्बन एरिया, तो आप वहाँ पे इस तरह से करो कि पानी एक साइड से आए और फ्लो करते करते दूसरे साइड से किसी अर्बन वाटर आउटलेट में निकल जाए, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो बीच का एरिया होगा वहाँ पे पानी की कमी भी नहीं आएगी, ग्राउंड वाटर अच्छा रहेगा वेजिटेशन की वजह से, और पानी रुकेगा नहीं तो वाटर लेवल नहीं बढ़ेगा, और जब वाटर लेवल नहीं बढ़ेगा तो फ्लड आना संभव ही नहीं है, ठीक है। तो ये तो है स्पॉन्ज सिटी का कंसेप्ट किसी भी urban flood प्रोन एरिया को सस्टेन करने के लिए, ठीक है। देखिए एक आर्टिकल रिलीज हुआ था ट्रांसफॉर्मिंग urban flood management, उससे मैंने एक कटआउट लिया हुआ है। अब इसी का एक्सटेंशन करते हुए हम आगे ये जानने की कोशिश करेंगे कि एक कंट्री है जो बहुत ही अच्छा इस कंसेप्ट पे काम कर रखी है। मैं उसको एज ए एग्जांपल लेता हूँ और मैं चाहता हूँ कि इंडियन गवर्नमेंट उसी बेसिस पे India में जो भी स्पेशली जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं मेनली वहाँ पे अच्छे से काम करे ताकि urban flood मिटिगेट हो सके। तो आइए हम जानते हैं कि वह कंट्री कौन सी है जो स्पॉन्ज सिटी पे अच्छे से काम कर रखी है। दोस्तों देखिए, चाइना एक ऐसी कंट्री है जो स्पॉन्ज सिटीज़ डेवलप कर रखी है काफ़ी हद तक। जो उनके मेन मेन अर्बन सिटीज़ हैं वहाँ पे इन्होंने अरब you know urban flood से बचने के लिए इस तरह के कंसेप्ट को स्टार्ट कर दिया है काफ़ी पहले ही। तो India को सीख लेनी चाहिए। क्या लिखा हुआ है? China's push for green infrastructure, यानी एक जो नए सिटीज़ डेवलप कर रहे हैं वो टोटली स्पॉन्ज सिटी के ही कंसेप्ट को डेवलप कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए, thirty Chinese cities will each receive four hundred to six hundred million renminbi to pilot green roofs, constructed wetlands, increased tree cover and permeable pavements, ठीक है। तो ये बात कर रहा है, देखिए रेनमिनबी जो है वह चाइना की करेंसी है, ठीक है। जैसे India में रुपीस करेंसी है वैसे चाइना में रेनमिनबी करेंसी है, ठीक है। इस पे UPSC में क्वेश्चन भी पूछ रखा है, तो आप चाहें तो जाके उसको गूगल कर सकते हैं। तो 400 से 600 मिलियन रेनमिनबी पर सिटी अलॉट करके पायलट प्रोजेक्ट में ये डेवलप करेंगे स्पॉन्ज सिटी, ठीक है। इससे क्या होगा कि urban flood नेग्लिजिबल हो जाएगा। देखिए जिस तरीके से इस समय India में स्थिति बनी है, यहाँ पे देखिए, उस तरीके से स्थिति तो बिल्कुल नहीं बनेगी अगर स्पॉन्ज सिटी डेवलप कर दिया जाए, ठीक है। तो आइए हम आगे चलते हैं, इसके बारे में और बात करेंगे।
फाइनली हम ये बात करते हैं कि इस तरह के डिजास्टर्स जो भी आते हैं, अर्बन फ्लडिंग जैसे डिजास्टर जो भी हैं, ठीक है, वह किस तरीके से कंट्रोल हों। तो जो प्रॉपर Disaster management पॉलिसी हमारी है उसकी गाइडलाइन को स्ट्रिक्टली अडहेयर किया जाना चाहिए लोकल बॉडीज़ के द्वारा, ठीक है, चाहे वो सेंट्रल लेवल पे हो, चाहे स्टेट लेवल पे, चाहे यू नो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। Disaster management अथॉरिटी जो है NDMA act, उसको प्रॉपर गाइडलाइन के साथ फॉलो किया जाना चाहिए। और रही बात, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि अर्बन फ्लडिंग को किस तरह रोकें, ठीक है, तो उसके जो कुछ कंक्लूजन के रूप में मैं बताना चाहूँगा कि सबसे पहला तो स्पॉन्ज सिटी डेवलप करो, ठीक है, और जो हमारी वेटलैंड पॉलिसी है उसको अच्छे से इम्प्लीमेंट करो, ठीक है। इससे क्या होगा कि जो फ्लड प्लेन वाले एरिए हमारे हैं वह बचे रह जाएंगे, नो कंस्ट्रक्शन जोन में कंस्ट्रक्शन नहीं होने पाएगा और प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम मेंटेन रहेगा, ठीक है। अब जो नेशनल Disaster management एक्ट हमारा है 2005 का, उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करवाया जाए और अगर कोई ना करे तो पेनल्टी करो हर स्टेट पे या फिर हर सिटी पे, वहाँ की अर्बन लोकल बॉडीज़ पे, कि अगर आप नहीं करोगे तो आपको बम्पर पेनल्टी देनी होगी। और उसके बाद ड्रेनेज सिस्टम सही करवाओ, जैसा कि मैंने बोला। और जो भी अर्बन डिज़ाइन नया स्टार्ट करो, जैसे आ, मोदी गवर्नमेंट बोल रही है कि हम स्मार्ट सिटीज़ मिशन लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो स्मार्ट सिटीज़ मिशन में ये ज़रूर इंक्लूड होना चाहिए कि अर्बन जो डिज़ाइन बनेगा वह वाटर सेंसिटिव हो, कि ग्राउंड वाटर को किस तरह मेंटेन रखेंगे, ठीक है, वाटर लेवल को किस तरह मेंटेन रखेंगे और अर्बन फ्लडिंग को हम किस तरह से रोकेंगे। ये सारी पॉलिसीज़ में उसमें होनी चाहिए, तभी एक अच्छी स्मार्ट सिटी डेवलप होगी। अब <clears throat> सबसे पहला चीज़, सबसे आखिरी चीज़, सॉरी, सबसे आखिरी चीज़ कि हमको सारी स्कीम्स मिला के, जितने भी स्कीम्स चलाई जा रही हैं ना इंडियन गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, उसको कन्वर्ज करना चाहिए। मतलब कि जो हमारी अमृत स्कीम चल रही है शहर के लिए, हृदय स्कीम चल रही है, स्मार्ट सिटी मिशन चल रहा है, इन सारे मिशंस के हेल्प से एक कन्वर्जेंट अप्रोच डेवलप करो, जिससे क्या हो कि एक सस्टेनेबल सिटीज़ डेवलप हो हमारी कंट्री में। जब तक सस्टेनेबिलिटी नहीं आएगी इस तरह के डिजास्टर्स होते रहेंगे, चाहे वह urban flood हो, चाहे वह न्यूक्लियर डिजास्टर हो जाए, चाहे वह कोरोना वायरस जैसा बायोलॉजिकल डिजास्टर हो जाए, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को अगर हमको टैकल करना है तो हमको प्रॉपर गाइडलाइंस फॉलो करनी होंगी, ठीक है।
तो दोस्तों, मैं इसी के साथ अपना वीडियो लेक्चर समाप्त करता हूँ और मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो और इससे रिलेटेड टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। और हम यूट्यूब और इंस्टाग्राम दो प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल हैं, तो प्लीज़ इस चीज़ को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जितना हो सके शेयर करें। हम आपके बहुत आभारी रहेंगे और आपका सपोर्ट कंटिन्यूस बने रहना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।